My dear friends, दोस्तों कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो मैं आज आपको इस वीडियो में इकोनॉमिक्स के कुछ ऐसे मैंने यहाँ पे पॉइंट में लिखी हूँ जिन्हें मैं समझाने वाली हूँ। तो दोस्तों यहाँ कई बार ऐसा होता है कि एग्जाम में हमसे ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि अर्थव्यवस्था के बारे में, जैसे कि मिश्रित अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं या फिर नियंत्रित अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं। तो यहाँ पर जैसे मैंने लिखा है केंद्रीय अर्थव्यवस्था, नियंत्रित अर्थव्यवस्था, बाजार अर्थव्यवस्था, तो यहाँ पर इन सब का अर्थ तो एक जैसे रहता है, बट हम इसे डाउट की वजह से हम इसे समझ नहीं पाते हैं। और एग्ज़ाम हॉल में क्या होता है, जब वहाँ पे इसके नाम बदल के हमसे पूछ लिए जाते हैं तो हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि बाजार अर्थव्यवस्था क्या होगी, नियंत्रित अर्थव्यवस्था क्या होगी। तो आज हम लोग इस पॉइंट को समझने वाले हैं। तो यहाँ पे मैंने कुछ लिखा है, यहाँ पे क्या लिखा है, जैसे कि नियंत्रित अर्थव्यवस्था हो गया, केंद्रीय अर्थव्यवस्था हो गया, बाजार अर्थव्यवस्था हो गया और मिश्रित अर्थव्यवस्था हो गया। तो इन सब की अर्थव्यवस्थाओं को आज हम इनके अर्थ को समझेंगे और साथ ही साथ हम आपको एग्जाम्पल भी बताएंगे कि कौन-कौन से देश में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था पाई जाती है। आई I mean mean, ये सब अर्थव्यवस्था किस किन देशों में पाई जाती है, कहाँ कहाँ, ये देखेंगे और इसके अर्थ को देखेंगे। और फिर एक दो ठो एग्जाम्पल भी इसमें देखेंगे कि बाजार अर्थव्यवस्था में और मिश्रित अर्थव्यवस्था में क्या अंतर है। तो कई बार एग्जाम में अंतर भी पूछ लेता है, जैसे क्या बताइए बाजार अर्थव्यवस्था में क्या अंतर है, केंद्रीय अर्थव्यवस्था में क्या अंतर होता है, एक दूसरे से ना कंपेयर किया जाता है तो अंतर पूछा जाता है। तो हम लोग यहाँ पे इसके अर्थ को चलिए समझ लेते हैं, फिर उसके बाद हम आगे बताएंगे इसका एग्जाम्पल, ठीक। तो सबसे पहले यहाँ मैंने लिखा है कि नियंत्रित अर्थव्यवस्था, यहाँ पे मैंने चार अर्थव्यवस्था को लिखा है। कौन कौन सी है यहाँ पे? नियंत्रित अर्थव्यवस्था, केंद्रीय अर्थव्यवस्था और बाजार अर्थव्यवस्था और मिश्रित अर्थव्यवस्था। तो दोस्तों सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं कि नियंत्रित अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, ठीक है। देखिए देखिए ऐसी अर्थव्यवस्था, ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं का नियंत्रण का जो स्तर होता है वो काफ़ी ऊंचा होता है, तो उसे कहते हैं क्या? नियंत्रित अर्थव्यवस्था। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, ठीक है। ऐसी अर्थव्यवस्था, देखिए ऐसी अर्थ, ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं, जिसमें आर्थिक क्रियाओं, आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण, ठीक है, नियंत्रण का स्तर बहुत ऊंचा होता है। ठीक है, यहाँ समझिए, ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का जो स्तर होता है वो काफ़ी ऊंचा होता है, यानी बहुत ऊंचा होता है, तो ऐसी अर्थव्यवस्था को क्या कहते हैं? नियंत्रित अर्थव्यवस्था। अब यही अगर हम बात करें कि केंद्रीय अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, है ना, केंद्रीय अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना, बहुत ही सिंपल यहाँ पे है। अगर यहाँ पे इसका सिर्फ यहाँ पे इसका सिर्फ शब्द बदल चुके हैं, लेकिन इसके जो अर्थ है ना, अगर आप एक इसके परिभाषा को पकड़ लेते हो, अगर आप एक यहाँ पे जो नियंत्रित अर्थव्यवस्था है इसमें से किसी भी अर्थव्यवस्था का अगर आप एक पॉइंट पकड़ लेते हो तो उसके आधार पे आप यहाँ पे चारों के चारों का आंसर बड़े ही आसानी से लिख लोगे। ठीक है, कुछ है नहीं इसमें, बहुत सिंपल है। मैं आपको बताऊँ कैसे, देखो क्या कैसे आपको पकड़ना है। यहाँ पे कह रहा है कि मिश्रित अर्थव्यवस्था, तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का स्तर बहुत ऊंचा है। दोस्तों पहले आप ये समझो, यहाँ पे जब भी अर्थव्यवस्था की बात की जाए ना, तो अर्थव्यवस्था का जो तात्पर्य हो गया, जो तात्पर्य होगा वो ये समझना पैसे से होगा। ठीक है, पैसा यानी पैसे से होगा, ये समझो। कभी भी अगर अर्थव्यवस्था की बात आ जाए तो वहाँ पे आपको पैसा नहीं मूल्य की बात होगी। ठीक है, तो यहाँ पे ये समझो, अब नियंत्रित मतलब कंट्रोल, उसको रोकना, उस पर काबू करना। ठीक है, किस पे, अब बात आती है किस पे, कंट्रोल नियंत्रण का, काबू करना किस पे, तो यहाँ पे आर्थिक अर्थव्यवस्था। यहाँ पे आपको ये समझना है कि आर्थिक, यहाँ पे बात किसकी हो रही है, अर्थव्यवस्था की ना, तो आपको यहाँ ऐसे पकड़ना है कि ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का जो स्तर होता है, ठीक है, वो बहुत ऊंचा होता है। ठीक, अब ठीक इसके विपरीत कर दो। हाँ, यहाँ एक बात और समझो, जो केंद्रीय अर्थव्यवस्था है, चाहे आपसे एग्जाम में केंद्रीय अर्थव्यवस्था पूछे, चाहे आपसे एग्जाम में नियंत्रित अर्थव्यवस्था पूछे, आपको डाउट नहीं होने वाला। क्यों? क्योंकि इन दोनों का जो मतलब है वो यही है, इन दोनों का जो अर्थ है वो यही होगा, बट यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे अर्थ को बदल दिया गया है। ठीक है, अब बताऊँ मैं कैसे, देखो यहाँ पे नियंत्रित, नियंत्रित यानी कि उस पर काबू करना। अब यहाँ पर केंद्रीय का मतलब जानते हो कि केंद्र जो होती है वो जो भी नियम कायदे कानून बनाती है वो पूरे देश में लागू होता है, और जो राज्य सरकार बनाती है वो सिर्फ राज्य में लागू होता है। तो केंद्रीय, यहाँ समझो, जब केंद्र जो भी नियम कायदे कानून बनाएगी, जो भी चीज़ होगा, जो भी व्यवस्था होगा, वो संपूर्ण देश में लागू होगा। ठीक है, तो यहाँ पे केंद्र मतलब यहाँ पे केंद्र सरकार की बात हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पे केंद्रीय अर्थव्यवस्था मतलब यहाँ पे छोटी मोटी अर्थव्यवस्था नहीं, केंद्रीय अर्थव्यवस्था, केंद्रीय अर्थव्यवस्था। तो यहाँ पे ऐसे कह रहा है कि नियंत्रित अर्थव्यवस्था और केंद्रीय अर्थव्यवस्था, यहाँ पे इन, यहाँ पे भले ही शब्द अलग-अलग हो गए हों, लेकिन इन दोनों का जो अर्थ है वो यही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डाउट नहीं होने वाला। एग्जाम में पूछ लेगा कि नियंत्रित अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं या फिर, या फिर केंद्रीय अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, तो आप अगर यही लिख दोगे ना तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं है। आप आसानी से जितने अंक का आपका वो अंक, मतलब अंक निर्धारित होगा आपको उतना आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पे इन दोनों का अर्थ यही है, ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक इ-, इतना हमेशा पकड़ के चलना कि जब भी अर्थव्यवस्था की बात आए तो वहाँ पे अर्थ का जो मतलब होगा वो पैसे से होगा, ठीक है। और जब यहाँ पॉइंट आप ये पकड़ लोगे कि पैसे से होगा तो इसका जो परिभाषा, इसका जो अर्थ होगा आप उसे आसानी से लिख लोगे, ठीक है, नो डाउट। अब आगे चले तो यहाँ पे दोनों तो क्लियर हुआ, ये दोनों कि नियंत्रित अर्थव्यवस्था और केंद्रीय अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, ठीक है। यानी कि ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का जो स्तर होता है वो बहुत ऊंचा है। अब ठीक इसके विपरीत में कर दूं तो यहाँ पे आप बाजार अर्थव्यवस्था हो जाएगा। कैसे, हम आपको बताते हैं। देखिए इन दोनों का अर्थ तो आप समझ गए, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे हम, अ, बाजार अर्थव्यवस्था की। तो मैं आपको बताऊं, ऐसी अर्थव्यवस्था, ऐसी अर्थ, ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें, जिनमें आर्थिक क्रियाओं, क्रियाओं के नियंत्रण, अ, क्रियाओं के नियंत्रण केवल नाम मात्र का होता है। रुकिए, नियंत्रण का जो स्तर होता है, स्तर केवल नाम मात्र का होता है। देखिए कुछ है नहीं इसमें, कुछ भी नहीं है। बस यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का जो स्तर होता है वो बहुत ऊंचा होता है। और ठीक इसके विपरीत कर दो, ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का स्तर केवल नाम मात्र का होता है। क्या अंतर है? कुछ भी नहीं है ना। यहाँ पे ऊंचा है और यहाँ पे सिर्फ नाम मात्र का है, हो गया कि नहीं? अब यहाँ पे देखो, इसे कहते हैं बाजार अर्थव्यवस्था। क्या इसे कहते हैं? बाजार अर्थव्यवस्था। अब अगर हम बात करें कि मिश्रित अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, तो इसका भी समझ लीजिए। अब मैं आपको बताऊं, अब इसमें देखो समझ लो, ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का स्तर क्या होता है पता है? बराबर होता है, ना तो अधिक होता है और ना ही कम होता है। जिसमें ऐसी आर्थिक अर्थ, ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें होती है, ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं का जो नियंत्रण का स्तर होता है वो ना तो अधिक होता है और ना ही कम होता है, बराबर होता है, तो उसे कहते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था। ठीक है, अब समझ में आया? ठीक वही है, बस यहाँ पे नीचे आपको यहाँ पे लिख देना है। अच्छा मैं लिख देती हूँ यहाँ पे, ऐसी अर्थव्यवस्था, ठीक है, ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें जिनमें आर्थिक क्रियाओं, जिनमें आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का स्तर ना तो अधिक होता है और ना ही कम होता है। अब समझ में आया? देखो कुछ भी नहीं है, मैंने यहाँ कहा कि जब भी आपसे एग्जाम में पूछे कि नियंत्रित अर्थव्यवस्था फिर केंद्रीय अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, आपको उसका अगर अर्थ पूछा जाए तो आपको ऐसे लिखना है कि ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का जो स्तर होता है वो बहुत ऊंचा होता है। समझो, नियंत्रित और केंद्रीय में जो आर्थिक क्रियाओं का स्तर होगा वो ऊंचा होगा, जबकि मैं बात करूँ अगर बाजार अर्थव्यवस्था की तो ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का जो स्तर होता है वो केवल क्या होता है, नाम मात्र का होता है। ठीक है, तो उसे बाजार अर्थव्यवस्था कहेंगे। और यदि हम बात करें कि मिश्रित अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, तो ऐसी अर्थव्यवस्था जिनमें आर्थिक क्रियाओं के नियंत्रण का स्तर ना तो अधिक होता है और ना ही कम होता है, यानी कि बराबर होता है, तो उसे कहते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे आपका ये तो पॉइंट क्लियर हुआ कि अर्थव्यवस्था के इसका जो मैंने यहाँ पे अर्थव्यवस्था लिखा है इन सब के मैंने अर्थ को तो बता दिया। अब जरा ये भी गौर कर लो कि हमें ये सारी अर्थव्यवस्थाएं किन किन देशों में देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो मैं आपको बताऊं जैसे कि रूस हो गया, उत्तरी कोरिया हो गया और चीन हो गया। ठीक है, जैसे मैं आपको बताऊं, आगे लिखते हैं ना हम, देखिए जैसे मैं बात करूं चीन हो गया, चीन और रूस ले लीजिए, रूस हो गया और उत्तरी कोरिया हो गया, उत्तरी कोरिया, ये ये जो देश हैं इन देशों में आपको ऐसी अर्थव्यवस्था देखने को मिलेगी। कैसी? नियंत्रित और केंद्रीय अर्थव्यवस्था। और यदि अगर हम वही बात करें कि आपको बाजार अर्थव्यवस्था कहाँ देखने को मिलेगी, ठीक है, बाजार अर्थव्यवस्था कहाँ देखने को मिलेगी, तो जैसे बाजार अर्थव्यवस्था आपको यूएस में, यूएसए को ले लीजिए या फिर आप यूके को ले लीजिए, यूके को, ऐसे देशों में आपको कैसी बाजार अर्थव्यवस्था देखने को मिलेगी। और यदि हम वही बात करें कि आपको मिश्रित अर्थव्यवस्था कहाँ देखने को मिलेगी, तो इसका एग्जाम्पल, इसका सीधा-सीधा उदाहरण एक भारत को ले लीजिए, क्योंकि भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था देखने को मिलती है। ठीक है, अब यहाँ तो ये तो क्लियर हुआ कि इसका अर्थ क्या होता है इन सारी अर्थव्यवस्थाओं का। फिर मैंने आपको ये भी बताया कि ये सारी अर्थव्यवस्थाएं किन किन देशों में देखने को मिलती है। अब थोड़ा बात ये कर लेते हैं, जैसे एग्जाम में आपसे पूछ लिया कि आप यहाँ पे मिश्रित या फिर केंद्रीय अर्थव्यवस्था में अंतर लिखिए या फिर अंतर बताइए। ठीक है, तो यहाँ पे आपको इससे में एक, एक दो अंतर तो जान लेना चाहिए ताकि आप वहाँ पे एग्जाम में अच्छे से लिख सको।
तो मैं आपको बताऊं इसमें अंतर क्या है। जैसे कि नियंत्रित अर्थव्यवस्था की अगर हम बात करें, ठीक है, तो नियंत्रित अर्थव्यवस्था में सरकार का नियंत्रण होता है, चाहे चाहे आप नियंत्रित अर्थव्यवस्था ले लो चाहे केंद्रीय अर्थव्यवस्था, ठीक है। जो नियंत्रित अर्थव्यवस्था है, जो केंद्रीय अर्थव्यवस्था है, इसमें सरकार का नियंत्रण होता है, मतलब इसमें सरकार स्वामित्व होती है। इसमें जो भी संसाधन होते हैं उन पर सरकार का पूर्ण नियंत्रण होता है और इसमें वस्तुओं का जो मूल्य निर्धारित किया जाता है वो सरकार के माध्यम से, मतलब सरकार ही तय करती है कि कोई भी वस्तु कितने में बेची जाएगी, क्या कैसे, ठीक है। ये सारी जो डिटेल होती है वो सरकार ही करती है। कहने का मतलब ये है कि इन दोनों अर्थव्यवस्थाओं में जो भी नियम होंगे, ठीक है, जो भी नियम होंगे वो सब कुछ नियम को बनाने वाली कौन होगी? सरकार, ठीक है। या फिर आप ऐसे कह सकते हो कि नियंत्रित और केंद्रीय अर्थव्यवस्था का जो जड़ होता है वो एक सरकार के हाथों में होता है। क्लियर बात, ठीक है, सीमित शब्दों में। अब मैं आपको बताऊं, अब यहाँ समझो बाजार अर्थव्यवस्था, तो बाजार अर्थव्यवस्था में जो भी वस्तुओं का मूल्य होता है वो बाजार ही तय करती है, जनता तय करती है। इसमें जनता का प्रभुत्व होता है बाजार अर्थव्यवस्था में, जनता और बाजार, इसमें बाजार या फिर जनता तय करती है कि कौन सी वस्तु कितने में बेचेगा कैसे। लेकिन यहाँ पे एक बात और ध्यान रखना, इसमें जो वस्तु की मूल्य निर्धारित की जाएगी वो बाजार या फिर जनता तो करेगी, लेकिन वहाँ पे उसको नियमित रूप से लागू करने का जो आदेश होगा वो सरकार ही तय करेगी। ऐसा नहीं है यहाँ पे सरकार अपना मतलब मत नहीं दे रही है, नहीं कर रही है तो ये कुछ भी मनमानी करेंगे, ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे इसमें जनता का प्रभुत्व तो होता है बाजार अर्थव्यवस्था में, और बाजार इसमें जो भी वस्तुओं का मूल्य होता है वो निर्धारित करती है, ठीक है। और एक बात और कि ये जो अर्थव्यवस्था होती है नियंत्रित, ये सिर्फ और सिर्फ सार्वजनिक क्षेत्रों में मतलब लागू होती है। कौन सी? नियंत्रित और केंद्रीय अर्थव्यवस्था। और बाजार बाजार अर्थव्यवस्था में जनता का प्रभुत्व होता है, और यहाँ पे जनता या फिर बाजार ही तय करती है किसी भी वस्तु का मूल्य। और फिर यहाँ पे ऐसा ये भी नहीं है कि जनता और बाजार मनमानी करेगी, नहीं, यहाँ पे वस्तु का मूल्य ये दोनों तय तो करते हैं, परंतु उस पर जो नियमित रूप से कार्य होता है वो सरकार ही करती है इसमें। और फिर मैं बताऊँ, अब बात करते हैं कि मिश्रित अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था को मैंने आपको बताया कि ऐसी अर्थव्यवस्था जहाँ पे ना तो कम ना ज़्यादा नियंत्रण सामान्य हो, ठीक है, उसे कहते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था। और ये भारत में देखने को मिलती है आपको मिश्रित अर्थव्यवस्था। और मिश्रित अर्थव्यवस्था में सरकार और जनता दोनों का प्रभुत्व होता है, दोनों ही इस पे काम करती हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था में। तो दोस्तों ऐसे इसमें कुछ अनेक मतलब कि अंतर है, तो जैसे कि मैंने आपको दो तीन अंतर बता भी दिया, तो आप एग्जाम में अगर आता भी है तो आप आसानी से लिख सकते हो अगर आप इसके अर्थ को समझ चुके हो तो। Okay my dear friends, I hope कि यहाँ पे मैंने जो अर्थव्यवस्था के प्रकार को लिखा ये आपको समझ में आया होगा, और अगर नहीं भी आया है तो आप लोग कमेंट में पूछ लेना, मैं उसे ज़रूर बताऊंगी। ओके my dear friends, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.